Unit four factors and multiples. जब हम किन्हीं दो या दो से ज़्यादा नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर में हमें जो मिलता है उसे हम मल्टीपल कहते हैं। और जिन नंबर्स को हमने मल्टीप्लाई किया है वो फैक्टर कहलाता है। जैसे जितने भी टेबल्स हम जो पढ़ते हैं वो सब उसमें हमें मल्टीपल्स और फैक्टर्स मिलते हैं। जैसे टू का ही टेबल ले लो, फॉर एग्जांपल सारे टेबल्स होते हैं वैसे तो। टू को हमने वन से मल्टीप्लाई किया तो हमें मिला टू, टू को टू से मल्टीप्लाई किया तो मिला फोर। इस तरीके से टेबल बनता चला जाता है। टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स। इस तरीके से ये तो ये जो नंबर मिले हैं हमें वो है मल्टीपल्स, ये हो गए मल्टीपल्स और ये हो गए इसके फैक्टर। ये सब फैक्टर है। टू इस नंबर का ये दो फैक्टर हैं, इस नंबर के ये फैक्टर हो गया, और भी फैक्टर होते हैं। सिक्स के सिक्स के फैक्टर्स हो गए टू और थ्री। इसके अलावा फैक्टर के बारे में आप अभी और पढ़ेंगे, और भी फैक्टर्स होते हैं पर बाकी डिटेल में भी आगे आने वाले क्वेश्चंस में पढ़ेंगे आप। फिलहाल है multiples. 4.1 Write the sixth, eighth and ninth multiples of each of the following. नीचे लिखे गए नंबर्स के सिक्स्थ, एट्थ और नाइन्थ यानी छठे, आठवें और नौवें मल्टीपल्स क्या होंगे, यानी कि छठे, आठवें और नौवें नंबर पर जो नंबर आते हैं, जो मल्टीपल्स आते हैं वो बताइए। तो नाइन का जो सिक्स्थ मल्टीपल होगा वो क्या होगा? अभी मैंने क्या बताया, मल्टीप्लाई करके जो हमें मिलता है वो होता है मल्टीपल। तो अगर हम नाइन के सिक्स में मल्टीप्लाई कर दें तो आंसर में जो होगा वही होगा उसका सिक्स्थ मल्टीपल। इसका मतलब ये है कि हमें सिर्फ यहाँ टेबल पढ़ना है। नाइन सिक्स ज़ा, नाइन एट ज़ा, नाइन नाइन ज़ा, आंसर में जो मिलेगा वही हमारा मल्टीपल होगा। ट्वेल्व सिक्स ज़ा, ट्वेल्व एट ज़ा, ट्वेल्व नाइन ज़ा, ट्वेंटी फोर सिक्स ज़ा, ट्वेंटी फोर एट ज़ा, ट्वेंटी फोर नाइन ज़ा। इस तरीके से हमें मल्टीपल मिल जाएंगे। तो ये रहा सिक्स्थ मल्टीपल। क्वेश्चन बता रहा पहले नाइन, नाइन का सिक्स्थ मल्टीपल, सिक्स्थ मल्टीपल निकालना है तो नाइन को सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, आया फिफ्टी फोर। एट्थ मल्टीपल निकालना है तो नाइन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे। नाइन्थ मल्टीपल निकालना है तो नाइन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे और आंसर में हमें मिल गया मल्टीपल। इसी तरीके से बाकी सभी नंबर के हैं, सिर्फ सिक्स, एट्थ और नाइन्थ निकालना है तो जो भी नंबर दिया है उसको सिक्स, एट और नाइन से ही मल्टीप्लाई करना है, आंसर में मल्टीपल्स मिल जाएंगे। और ये जो बड़े नंबर्स हैं जैसे ट्वेंटी फोर हो गया, फोर्टी एट हो गया, तो इसको आप रफ में मल्टीप्लाई करके देख सकते हो। जैसे फोर्टी एट, फोर्टी एट की मल्टीप्लाई कर दी सिक्स में, इस तरीके से सिक्स में मल्टीप्लाई करके आप आंसर निकाल सकते हैं।
Question number two, find whether, पता करो कि nine is a factor of forty five, क्या नाइन फोर्टी फाइव का फैक्टर है? अब अभी मैंने बताया था मल्टीप्लाई करके जो आंसर आता है वो हुआ मल्टीपल, और जिसको मल्टीप्लाई किया है वो हुआ फैक्टर। तो क्या नाइन फोर्टी फाइव का फैक्टर है, यानी कि क्या फोर्टी फाइव नाइन से डिवाइड हो जाएगा? तो इन सभी में फैक्टर्स पता करने कि क्या नाइन फोर्टी फाइव का फैक्टर है, क्या थर्टीन वन हंड्रेड सेवनटीन का फैक्टर है, क्या ट्वेंटी फाइव वन ट्वेंटी फाइव का फैक्टर है, क्या सेवनटीन एटी फाइव का फैक्टर है। इस तरीके से बस हमें डिवाइड करना है इनको। अगर पूरा डिवाइड हो जाए तो हाँ फैक्टर है, और अगर नहीं होता है, कोई रिमाइंडर बचता है तो फैक्टर नहीं है। फर्स्ट क्वेश्चन था nine is a factor of forty five, ये पता करना है। तो नाइन से फोर्टी फाइव को हम डिवाइड करेंगे, पूरा डिवाइड हो जाएगा नाइन फाइव से फोर्टी फाइव ना, इसका मतलब नाइन जो है वो फोर्टी फाइव का फैक्टर है, यानी नाइन के टेबल में फोर्टी फाइव आता है, या ये कहें कि फोर्टी फाइव नाइन से डिवाइड हो जाता है। क्या थर्टीन वन हंड्रेड सेवनटीन का फैक्टर है? तो थर्टीन से वन हंड्रेड सेवनटीन को डिवाइड करेंगे, पूरा डिवाइड हो गया थर्टीन नाइन से वन हंड्रेड सेवनटीन, तो yes thirteen is a factor of one hundred seventeen. हाँ तेरह वन हंड्रेड सेवनटीन का फैक्टर है, यानी थर्टीन के टेबल, टेबल में वन हंड्रेड सेवनटीन आता है, या फिर ये कहें कि वन हंड्रेड सेवनटीन थर्टीन से पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है। इसी तरीके से सारे क्वेश्चन करने हैं। अगर डिवाइड होता है तो येस, और अगर नहीं होता तो नो। तो ये ए बी सी और डी पार्ट जो है ये इसमें येस आंसर आया है, लेकिन ई और एफ इसमें नो आंसर आएगा, क्योंकि जब आप fifty six is a factor of eight, क्या फिफ्टी सिक्स एट का फैक्टर है? इस अभी तक हमने सेम इसी तरीके से क्वेश्चन पूछे हैं सारे। तो हमने थर्टीन से वन हंड्रेड सेवनटीन को डिवाइड किया, सेवनटीन से एटी फाइव को डिवाइड किया, इसी तरह फिफ्टी सिक्स से एट को डिवाइड करेंगे तो क्या पूरा डिवाइड हो जाएगा? नहीं। वन हंड्रेड ट्वेंटी फिफ्टीन का फैक्टर है, वन हंड्रेड ट्वेंटी फिफ्टीन का फैक्टर है, डिवाइड करके देखेंगे नहीं, उल्टा डिवाइड नहीं करना है। कहीं फिफ्टीन से आप डिवाइड करो वन ट्वेंटी को और कहो कि हाँ ये तो पूरा डिवाइड हो रहा है, नहीं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि हमें ये देखना है कि क्या पहले वाले नंबर के टेबल में दूसरा वाला नंबर आता है या नहीं। तो नाइन के टेबल में फोर्टी फाइव आता है, ट्वेंटी फाइव के टेबल में वन ट्वेंटी फाइव आता है, थर्टीन के टेबल में वन हंड्रेड सेवनटीन आता है, लेकिन फिफ्टी सिक्स के टेबल में एट नहीं आता, वन ट्वेंटी के टेबल में फिफ्टीन नहीं आता। Question number three, write all the factors of each of the following. अब इन नंबर्स के फैक्टर्स लिखने हैं। अब यहाँ पे फैक्टर्स आपको थोड़ा डिटेल में अच्छे से समझ आएगा। मल्टीपल्स तो आप ध्यान रखिए कि बस टेबल की बात चल रही है, शॉर्ट में याद रखिए बस। और फैक्टर्स में देखिए अब यहाँ ट्वेंटी फोर के सभी फैक्टर पूछे गए हैं।
तो ट्वेंटी फोर के फैक्टर निकालने के लिए हमें स्टार्ट करना है वन से। जित किसी भी नंबर का जब फैक्टर पूछा जाए, आप वन से ही स्टार्ट करेंगे, क्योंकि वन एक ऐसा नंबर है जिसके टेबल में सारे नंबर्स आते हैं। तो वन से स्टार्ट करेंगे। वन की टेबल में ट्वेंटी फोर कितनी बार में आएगा? ट्वेंटी फोर बार में ही आएगा। वन ट्वेंटी फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, यानी मल्टीप्लाई की है तो ट्वेंटी फोर आया। अब देखेंगे हम ट्वेंटी फोर आगे किसके टेबल में आता है और हमें बीच बीच में से नहीं देखना है। अगर हमने पहले वन से चेक किया है तो हम नेक्स्ट नंबर टू को लेके चलेंगे। अगर टू से डिवाइड नहीं होता तो थ्री लेकर चलेंगे, पर आपको लाइन वाइज ही करना है, ये नहीं कि आपने बीच में से कोई सा भी नंबर उठा लिया है। तो वन के टेबल में ट्वेंटी फोर आया ट्वेंटी फोर बार में। अब टू से चेक करेंगे, टू के टेबल में ट्वेंटी फोर आता है ट्वेल्व बार में, क्योंकि ये इवन नंबर है। ठीक है, इवन नंबर आपको पता ही है, लास्ट के नंबर हमें देखने पड़ते हैं, zero two four six eight जिसके लास्ट में हो वो इवन नंबर होते हैं, और जो इवन नंबर होते हैं वो टू से कट जाते हैं या टू से डिवाइड हो जाते हैं या कहीं टू के टेबल में आते हैं। तो ये इवन नंबर है, टू के टेबल में ज़रूर आएगा। कितनी बार में आएगा, अगर आप इतनी जल्दी नहीं पता चल पाता है आपको, आपने टेंसा तक ही टेबल पढ़े हैं, टेंसा के बाद टेबल नहीं पढ़े हैं, तो आपको बस रफ में डिवाइड करनी है, जल्दी से डिवाइड हो जाएगी। टू के टेबल में ट्वेल्व बार में ट्वेंटी फोर आएगा। आप अगर रफ में इसे डिवाइड करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, ट्वेल्व बार में आया, तो टू ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी फोर। अब थ्री से चेक करेंगे, थ्री के टेबल, थ्री के टेबल में तो ट्वेंटी फोर आता ही है, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री के टेबल से भी कंप्लीट हो गया। अब फोर की बारी, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर। अब फाइव की बारी, फाइव के टेबल में ट्वेंटी फाइव सॉरी ट्वेंटी फोर नहीं आता, उसे स्किप कर देंगे। नेक्स्ट सिक्स की बारी, सिक्स की टेबल में फोर बार में ट्वेंटी फोर आता है। अब आपको यहीं रुक जाना है, क्यों? क्योंकि आपको कुछ इस तरीके का नंबर मिल गया है। देखो फोर सिक्स ज़ा सिक्स फोर ज़ा, यानी यही चीज़ है जो सिर्फ नंबर एक्सचेंज हो गए हैं, राइट वाला लेफ्ट में, लेफ्ट वाला राइट में आ गया। तो ऐसी जगह पे या तो आप रुक जाओ, यहीं पे रुक जाइए, या फिर अगर आगे बढ़ना ही है तो आगे अब आपको अपना माइंड यूज़ नहीं करना पड़ेगा। जब आपको इस तरह का कोई नंबर मिल जाए तो आपको इसके ऊपर वाले नंबर ही सिर्फ पलट पलट कर लिखने हैं। जैसे थ्री एट ज़ा था, उसको यहाँ पे लिखा एट थ्री ज़ा, यानी एट उधर था इधर ले आए, थ्री इधर था इधर ले आए। टू ट्वेल्व ज़ा था, ट्वेल्व इधर आ जाएगा, टू इधर आ जाएगा। अब उसके ऊपर वन ट्वेंटी फोर ज़ा था, ट्वेंटी फोर यहाँ आ जाएगा और वन यहाँ आ जाएगा। बस मल्टीप्लाई करके तो ट्वेंटी फोर आना ही है, ट्वेंटी फोर वन ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, क्योंकि हमने यही नंबर लिए हैं, बस उनकी जगह ही बदली है। ठीक है, आपको इस तरीके से लिखना है। जब भी आपको इस तरीके का कोई नंबर मिले, जैसे मैंने अभी बताया, क्रॉस में आपको सेम नंबर मिल जाए या फिर सेम नंबर एक ही लाइन में मिल जाए, जैसे कि एग्जांपल के लिए फोर्टी नाइन है, सेवन सेवन ज़ा, एक ही लाइन में आपको सेम मिल जाए तो वहीं रुक जाओ, या फिर आपको ऐसे इस तरीके से क्रॉस में सेम मिल जाए तो वहीं रुक जाओ। रुकने से मतलब है या तो रुक ही जाओ, जो मैं अभी बताऊँगी, या फिर उसको आगे बढ़ाओगे तो ऊपर वाले नंबर को ही सिर्फ आपको जगह बदल बदल के लिखना है। अब इससे क्या होगा कि हमें सारे फैक्टर्स मिल गए। ये देखिए, या तो इधर वाली लाइन लिख लीजिए या इधर वाली लिख लीजिए, बात एक ही है। देखो one two three four six eight twelve twenty four, ये सारे ट्वेंटी फोर के फैक्टर्स है। बस आपको ये लिखना है factors of twenty four is equal to one two three four comma लगा के सारे फैक्टर्स लिख दिए वन से लेकर ट्वेंटी फोर तक। यानी कि ये सभी नंबर वो हैं जिनकी टेबल में ट्वेंटी फोर आता है, तो ये सारे नंबर हुए ट्वेंटी फोर के फैक्टर्स। ठीक है, अब इसी तरीके से सेवेंटी टू, वन से ही स्टार्ट करना है। वन सेवेंटी टू टू ज़ा सॉरी वन सेवेंटी टू ज़ा सेवेंटी टू, टू की टेबल में भी सेवेंटी टू आएगा क्योंकि वो इवन नंबर है। डिवाइड करके देख लो कितनी बार में आता है, तो डिवाइड जब करेंगे तो थर्टी सिक्स आएगा। टू की टेबल में थर्टी सिक्स टाइम्स में सेवेंटी टू आएगा, थ्री की टेबल में ट्वेंटी फोर टाइम्स में सेवेंटी टू आएगा और फोर की टेबल में एटीन ज़ा पे सेवेंटी टू आएगा। फाइव की टेबल में नहीं आता है, फिर सिक्स की टेबल में सिक्स ट्वेल्व से सेवेंटी टू, सेवन की टेबल में सेवेंटी टू नहीं आता है, फिर आया एट, एट की टेबल में नाइन ज़ा पे सेवेंटी टू और नाइन की टेबल में एट ज़ा पे सेवेंटी टू। अब यहाँ पे हमें क्रॉस में सेम नंबर मिल गया। जैसे मैंने कहा था कि या तो यहीं रुक जाओ और अगर आगे बढ़ना है तो आगे वाले नंबर को ही, मतलब इनके ऊपर जो नंबर लिखे हुए हैं उन्हीं को पलट पलट के नीचे लिखना है, जैसे यहाँ पे किया था। तो मैंने दोनों तरीके से करके दिखाया है कि इसके आगे किस तरीके से आपको नंबर लिखना है और यहाँ पे मैंने यहीं रोक दिया है, क्रॉस मिल गया। बस अब हमें लिखना है factors of seventy two. Seventy two के फैक्टर्स हैं one two three four six eight nine. अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं ऐसे यू शेप में, एट नाइन हो गया। अब दोबारा एट नाइन तो दो बार तो लिखेंगे नहीं, एट नाइन अब छोड़ दिया ये वाला, twelve eighteen twenty four thirty six seventy two. और अगर आपको इस क्वेश्चन की तरह इसको करना था तो इनको छोड़कर, क्योंकि ये तो मिल ही गए हैं, इसको यहाँ लिखना था। सिक्स और ट्वेल्व है, ट्वेल्व और सिक्स लिख दिया। फिर इसको लिखते हैं हम यहाँ फोर और एटीन है, एटीन और फोर लिखते हैं इस तरीके से। तो बस मैंने वही कहा कि या तो इस तरीके से लिख लो या नहीं लिखना है तो यहीं रुक जाइए, और इस तरीके से यू शेप में सारे फैक्टर्स आपको मिलेंगे one two three four six eight nine twelve eighteen twenty four thirty six seventy two. Eight और नाइन यहाँ आ गया इसलिए दोबारा नहीं लिखेंगे। बस इसी तरीके से अब आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं।
अब है fill up one is a factor of every non zero number. One जो है वो हर एक non zero number non zero number का मतलब है कोई ऐसा नंबर जो ज़ीरो ना हो, ज़ीरो के अलावा कुछ भी हो, तो कोई सा भी नंबर हो उसका फैक्टर वन होता है। जैसे कि अभी हमने देखा हर क्वेश्चन में वन से स्टार्ट किया हमने, क्योंकि वन एक ऐसा नंबर है जिसकी टेबल में सारे नंबर्स आते हैं, तो वन सबका फैक्टर होता है। Every number is a multiple of itself. Her number अपना ही मल्टीपल होता है। अपना मल्टीपल यानी कि जैसे अब टू है, टू अपना मल्टीपल होगा क्योंकि टू के टेबल में टू आता है वन सा में। थ्री अपना मल्टीपल होगा क्योंकि थ्री के टेबल में थ्री आता है वन सा पर। तो हर नंबर अपना मल्टीपल तो होता ही है। The multiples of of given number are infinite. किसी भी दिए हुए नंबर के, यानी कोई भी फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई सा भी नंबर हो सकता है, अगर हमें उसके मल्टीपल फाइंड करने हैं तो उसके मल्टीपल्स होंगे इनफाइनाइट। इनफाइनाइट यानी कि अनंत, बहुत सारे जिन जो कभी ख़त्म नहीं हो सकते, क्योंकि हम मल्टीप्लाई करते जाएँगे करते जाएँगे कुछ ना कुछ हमें मिलता ही जाएगा। The greatest factor of every number is the number itself. किसी भी नंबर का जो सबसे बड़ा फैक्टर होता है, ग्रेटेस्ट फैक्टर, सबसे बड़ा जो फैक्टर होता है वो होता है अपना खुद ही वो नंबर। जैसे कि अभी हमने यहाँ को दो क्वेश्चन देखे, ट्वेंटी फोर का के जो जितने भी फैक्टर्स थे उनमें सबसे बड़ा फैक्टर जो लास्ट में आया वो खुद है। इसी तरीके से सेवेंटी टू का जो जो सबसे बड़ा फैक्टर आया है सेवेंटी टू, वो खुद वही नंबर है, नंबर इटसेल्फ, वो नंबर वही है। The factors of a number are finite. किसी भी नंबर के जो फैक्टर्स होते हैं वो फाइनाइट होते हैं, यानी कि निश्चित होते हैं, एक समय पे ख़त्म हो जाते हैं, वो मल्टीपल्स की तरह आगे तक जा, जारी नहीं रहते हैं। जैसे अभी हमने ट्वेंटी फोर सेवेंटी टू का निकाला, एक पॉइंट पे आके वो ख़त्म हो गए। नेक्स्ट है true false. The seventh multiple of twenty five is one seventy five. Twenty five का सेवन्थ मल्टीपल, सेवन्थ मल्टीपल क्या होगा? तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे आपको वन सेवेंटी फाइव मिलेगा, ये ट्रू है। The factor of seven are seven and one only. जब आप सेवन का फैक्टर निकालेंगे तो आपको फैक्टर्स में मिलेगा वन एंड सेवन। ये भी ये भी बिल्कुल ट्रू है, क्योंकि सेवन जो है एक तो वन के टेबल में आता है, क्योंकि वन के टेबल में तो सारे नंबर आते हैं, और सेवन खुद अपनी टेबल में आता है, किसी और टेबल में नहीं आता है। Every number is the multiple of itself. Her number अपना ही मल्टीपल होता है। ये तो जैसे अभी मैंने फिलअप में बताया कि हाँ होता है। The multiples of any number are finite. किसी भी नंबर के मल्टीपल्स फाइनाइट होते हैं, निश्चित होते हैं, नहीं, अभी बताया इनफाइनाइट होते हैं। The number one has only one factor. ये जो वन है इसके इसका सिर्फ एक ही फैक्टर होता है, हाँ ट्रू, और वो फैक्टर खुद होता है, वन वन ज़ा वन, वन बाकी वन को छोड़ के और किसी नंबर में नहीं आता।